Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, आज के सेशन में 20 MCQ क्वेश्चंस हैं। जैसा कि आप जानते हैं, डेली बेसिस में दो वीडियो अपलोड कर रही हूँ 20-20 क्वेश्चंस का। जब तक आपका bpsc tre_3 का एग्जाम नहीं हो जाता, 21 को आपका एग्जाम है, 20 तक मैं डेली वीडियो दो दो अपलोड करूँगी जितना हो सकेगा। उससे पहले आप जानते ही हैं कि मैं सभी टॉपिक पर वीडियो बना चुकी हूँ। bpsc tre_2 में मैंने हर एक टॉपिक वाइज वीडियो बनाया हुआ है, अलग अलग टॉपिक पर अलग अलग वीडियो, और यहाँ पे मैं मिक्स वीडियो बना रही हूँ सभी टॉपिक को मिला करके, और मेन मेन क्वेश्चंस को उठाई हूँ, और जैसा आपके एग्जाम में पूछता है उसी टाइप का क्वेश्चंस मैं बनाई हूँ। तो दोस्तों, समय नष्ट न करते हुए चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है कि मानव शरीर में अस्थियां उत्तोलक का कार्य करती हैं, यह किस वैज्ञानिक ने सबसे पहले सिद्ध किया? Which scientist first proved that bones is human body act as levers? तो मानव शरीर की अस्थियां उत्तोलक का कार्य करती हैं, इसको सबसे पहले बताया न्यूटन ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यह किसने कहा कि शारीरिक शिक्षा व्यक्ति के भीतर अनुभव के कारण व्यक्ति विशेष में होने वाले परिवर्तन के कुल जोड़ को ही शारीरिक शिक्षा कहते हैं। जैसा कि मैं पहले बता चुकी हूँ कि इसमें क्या की पॉइंट आपको पकड़ना है। भीतरी अनुभव के साथ व्यक्ति विशेष में परिवर्तन शब्द आए तो उसे हम कहेंगे कि वो रोजालिंड कैसिडी का परिभाषा है। ठीक है, और अनुभवों के सामूहिक प्रभाव के साथ व्यक्ति विशेष की प्रक्रिया शब्द आए तो वहां पे आबरेट यूफर की परिभाषा होगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायोमैकेनिक्स विज्ञान किसके अंतर्गत आता है? Biomechanics comes under which science? ये क्वेश्चंस आपका यह स्टेट में पूछा हुआ था दोस्तों। तो बायोमैकेनिक्स जो है वह मैकेनिक्स शब्द ही भौतिक से लिया गया है। तो दोस्तों बायो और मैकेनिक्स यानी कि मनुष्य के शरीर की गति के साथ साथ मैकेनिक्स यानी उपकरणों की गति, किस कोण पर कितना क्या फेंकना है, किस एंगल पर कार्य करेगा, ये सभी चीज़ें जो है भौतिक विज्ञान में एंगल आदि पढ़ाया जाता है और यानी दोनों का मिक्स है। तो ये भौतिक विज्ञान के अंतर्गत आता है, याद रखिएगा, ये फिजिक्स के अंतर्गत आता है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 4 है, वेग परिवर्तन की दर का नियम है। The law of rate of change of velocity is. तो दोस्तों जैसा कि न्यूटन के सेकेंड लॉ में का ये एग्जाम्पल है, वेग परिवर्तन की दर जो है गति का द्वितीय नियम है।
जैसा कि आप जानते हैं कि द्वितीय नियम को संवेग का नियम, त्वरण का नियम, law of acceleration, law of motion, law of momentum, बल के प्रतिफल का नियम, परिणामी बल का नियम आदि नामों से जाना जाता है। तो एक्सेलरेशन होता है कि वेग परिवर्तन की दर को ही त्वरण कहते हैं। यह द्वितीय नियम के अंतर्गत आता है, यानी किसी वस्तु के एक निश्चित दिशा में संवेग परिवर्तन की दर का उस वस्तु पर लगाए गए बल के प्रतिफल का अनुपात त्वरण कहलाता है। तो यहाँ पे न्यूटन ने तीन गति के नियम दिए हैं। फर्स्ट है जड़त्व का नियम, जिसे जड़ता का नियम, अकर्मण्यता का नियम, लॉ ऑफ इनर्शिया, गैलीलियो का नियम आदि नामों से जाना जाता है, जिसके अंतर्गत एग्जाम्पल है नाव खेना, स्प्रिंट दौड़ में स्टार्ट लेना, रोमन रिंग का प्रारंभ, हैमर थ्रो का प्रारंभ, कुश्ती के विरोधी को ऊपर उठाना। दूसरा नियम है संवेग का नियम, जिसे त्वरण का नियम, law of acceleration, law of motion, law of momentum, बल के प्रतिफल का नियम, परिणामी बल का नियम आदि नामों से जाना जाता है दूसरे नियम को, जिसके अंतर्गत हमारे शरीर में एग्जाम्पल है, खेलकूद में एग्जाम्पल है कि किसी जैसे कि रॉकेट को वायुमंडल में प्रक्षेपित करना। तीसरा है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, जिसे हम law of action reaction, law of counter force, law of reciprocal action आदि नामों से जाना जाता है, जिसका एग्जाम्पल है जैसे तैराक द्वारा पानी में आगे बढ़ना, वॉकिंग यानी पैदल चाल, बंदूक चलने पर पीछे गिर जाना, गेंदों का ड्रिबलिंग करना, बाल को दीवार पर फेंकना, ऊंची कूद में खिलाड़ी द्वारा नम सतह की जगह ठोस सतह का चयन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विज्ञान में मानव शरीर को जीवित मशीन कहा गया है? In which science the human body is called a living machine. तो दोस्तों, जैसे कि जीवों के गति का अध्ययन बायो किनसियोलॉजी में किया जाता है, और जीव किसी उपकरण के साथ किस प्रकार गति करता है, किस एंगल पे फेंकना है, ये आपका बायोमैकेनिक्स में होता है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि यानी कि जो हमारा किनसियोलॉजी है, ग्रीक भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है, काइनेसिस एंड लोगस। काइनेसिस का मतलब होता है गति और लोगस का मतलब होता है विज्ञान, यानी गति का विज्ञान। यानी कि मानव पेशियों में संकुचन प्राणी गति की विज्ञान की वह शाखा जो प्राणी के शरीर की गति के विषय में अध्ययन करता है, जिसमें शरीर की बनावट, मांसपेशी, हड्डियों, जोड़ों तथा उसके कार्यतंत्र प्रणाली के गति प्रदान कर, ये गति प्रदान एवं कैसे प्रभावित करता है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि प्राणी का शरीर किस प्रकार बल पैदा करे और शरीर को गति प्रदान करता है, उसी का अध्ययन किया जाता है किनसियोलॉजी के अंतर्गत। यानी किस विज्ञान को मानव शरीर को जीवित मशीन कहा गया है, तो किनसियोलॉजी यानी गति विज्ञान के अंतर्गत कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिलाड़ियों की गति कैसे जांची जाती है? तो दोस्तों, खिलाड़ियों की गति जो है वो सिनेमेटोग्राफी से मापी जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति कितने प्रकार के होते हैं? How many types of strength are there. दोस्तों शक्ति यानी स्ट्रेंथ तीन प्रकार की होती है। मैक्सिमम स्ट्रेंथ यानी कि अधिकतम ताकत, एंड एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ यानी विस्फोटक शक्ति, स्ट्रेंथ एंड्योरेंस यानी कि शक्ति सहनशीलता। तो ये तीन प्रकार की शक्ति होती है, स्ट्रेंथ होती है। तो यहाँ पे तीन है, एक से अधिक है, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त में से एक से अधिक। ठीक है, more than one of the above. तो यहाँ पे आपको देखना है कि मैक्सिमम स्ट्रेंथ क्या है, अधिकतम शक्ति में क्या होता है कि जो इंटेंसिटी होती है, पूछ सकता है या मैक्सिमम स्ट्रेंथ यानी अधिकतम शक्ति में इंटेंसिटी नब्बे से सौ परसेंट यानी पूरी ताकत नब्बे से सौ परसेंट इंटेंसिटी होती है, तीव्रता होती है, जिसमें पूरा ताकत लगाया जाता है। यानी कि पेशियों की वह क्षमता जो किसी अधिकतम प्रतिरोध या अवरोध के विरुद्ध कार्य करने या अधिकतम प्रतिरोध को हटाने का कार्य करती है, अधिकतम शक्ति कहलाती है। अधिकतम शक्ति ज़्यादातर जो है एक पेशी खिंचाव यानी एक बार में अधिकतम अवरोध पार करता है, जैसे कि वेट लिफ्ट वेट लिफ्टिंग में एकदम से एक बार में बल लगाकर पूरी शक्ति लगाकर ऊपर ले जाती हैं, यहाँ पे मैक्सिमम स्ट्रेंथ हो जाएगा। दूसरा होता है विस्फोटक शक्ति, एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ, जिसमें इंटेंसिटी यानी तीव्रता जो है सत्तर से अस्सी परसेंट होती है। यानी कि पेशियों की वह क्षमता जो तीव्र गति या उच्च चाल, जहाँ पे तीव्रतम या तीव्र गति उच्च चाल की बात आ जाए वहाँ पे विस्फोटक शक्ति रहेगा, याद रखिएगा ये की पॉइंट है। तीव्र गति या उच्च चाल के समय प्रतिरोध को हटाने या उसके विरुद्ध कार्य करती है उसकी विस्फोटक शक्ति कहते हैं। यानी अचानक श्रम यानी कार्य में लगी पेशीय शक्ति को योग्यता जो शक्ति और गति का समन्वय होता है। विस्फोटक शक्ति क्या होता है कि शक्ति और गति का समन्वय होता है। जैसे इसमें जंपें आती हैं, जैसे सौ मीटर स्टार्ट, स्प्रिंट रेस का स्टार्ट, बॉक्स जंप, जितनी भी जंपें हैं वो सब विस्फोटक शक्ति के अंतर्गत आती हैं। ऐसे नहीं broad jump, vertical jump, sergeant jump, plyometric jump, long jump, high jump, ये सभी विस्फोटक शक्ति के अंतर्गत यानी एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ के अंतर्गत आएंगे। तीसरा होता है स्ट्रेंथ एंड्योरेंस यानी शक्ति सहनशीलता, जो लंबे समय तक, जहाँ पे एंड्योरेंस शब्द आ जाए वहाँ लंबा समय आएगा प्लस थकावट आएगा, तो यहाँ पे लंबे समय तक थकावट की स्थिति में अवरोध के विरुद्ध, और स्ट्रेंथ शब्द है तो अवरोध के विरुद्ध पार करना जरूरी है, अवरोध के विरुद्ध कार्य करने की क्षमता शक्ति सहनशीलता कहलाती है। शक्ति सहनशीलता, सहनशीलता शक्ति प्लस सहनशीलता का योग होता है। स्ट्रेंथ एंड्योरेंस यानी शक्ति सहनशीलता में जो तीव्रता होती है चालीस से पचास परसेंट होती है। इसमें लंबी अवधि तक की जाने वाली क्रियाएं आती हैं, जैसे लंबी दौड़ें, तैराकी प्रतियोगिता, pole vault, sit up, pull up. Sit up pull up नहीं दोस्तों, सीट अप पुल अप दोनों स्ट्रेंथ में आ जाएंगे, लेकिन सीटअप्स होगा पुलअप्स होगा तो वो स्ट्रेंथ एंड्योरेंस में आ जाएंगे, क्योंकि यदि सीटअप एक बार लगाते हैं तो वो शक्ति होगा, अगर बार बार लगाते हैं तो वो शक्ति सहनशीलता के अंतर्गत आ जाएगा।
तो याद याद रखिए, मैक्सिमम स्ट्रेंथ अधिकतम शक्ति में पूरा शक्ति लगाया जाता है, जिसमें इंटेंसिटी यानी तीव्रता नब्बे से सौ परसेंट होती है। विस्फोटक शक्ति में तीव्रता सत्तर से अस्सी परसेंट, शक्ति सहनशीलता यानी स्ट्रेंथ एंडोरेंस में चालीस से पचास परसेंट तीव्रता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मेरी काम को क्या कहा जाता है? What is Mary jobs called called? दोस्तों मेरी काम को जो उपनाम दिया गया है मैग्निफिसेंट मैरी के नाम से ये जानी जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संबंधित शक्ति का अर्थ है रिलेटिव स्ट्रेंथ मीन्स। संबंधित शक्ति का होता है, अर्थ होता है कि शरीर और भार के संदर्भ में शक्ति, शरीर और भार के संदर्भ में शक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहनशीलता का अर्थ है एंड्योरेंस मीन्स। तो सहनशीलता का, जहाँ पे सहनशीलता आ जाए वहाँ लंबे समय की क्रिया प्लस थकान की स्थिति में भी कार्य करते रहना आता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा किसी कार्य को लंबे समय तक थकान की स्थिति में करना, यानी doing a job for a long time even when tired. ठीक है दोस्तों, जैसा कि जो सहनशीलता होती है, सहनशीलता को विकसित करने की चार विधियां होती हैं। जैसे कि सहनशीलता को विकसित करने की चार विधियां होती हैं दोस्तों, जैसे continuous method, interval method, repetition method, competition method. Next question है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि बॉल को कैच लेते समय खिलाड़ी हाथों में बॉल को स्पर्श होते ही वह हाथों को बॉल की दिशा में नीचे की तरफ खींचता है। यहाँ पर मुख्य रूप से न्यूटन का कौन सा नियम लगता है? तो दोस्तों वह अपने जिस दिशा में बॉल जा रही है उसी तरफ खींच रहा है, तो यहाँ पे एक संवेग उत्पन्न हो रहा है। त्वरण का यानी कि वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा द्वितीय प्रकार का गति का नियम कार्य, न्यूटन का द्वितीय नियम कार्य कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाथों को फ्रंटल प्लेन में शरीर से दूर ले जाना क्या कहलाता है? What is movement of hands away from the body in frontal plane called? तो फ्रंटल प्लेन, प्लेन जो है तीन होता है, sagittal, frontal, horizontal. Sagittal plane में जिसे लेटरल या मीडियल प्लेन कहते हैं, सेजिटल प्लेन शरीर को दाएं बाएं भागों में बढ़ती है और गति आगे पीछे होती है, जैसे फ्लेक्शन एक्सटेंशन मूवमेंट। वही फ्रंटल प्लेन जो होता है उसे क्रोनल या एंटीरियर पोस्टीरियर प्लेन कहते हैं, जो शरीर को आगे पीछे बढ़ता है और गति दाएं बाएं होती है, जैसे एबडक्शन एडक्शन। इसीलिए यहाँ पे क्वेश्चन है कि हाथों को फ्रंटल प्लेन में शरीर से दूर ले जाना क्या कहलाता है? तो यह एबडक्शन कहलाता है। अगर शरीर से पास आने की बात कहेगा तो एडक्शन हो जाएगा। और दूसरा तीसरा प्लेन होता है हॉरिजॉन्टल प्लेन, जो उसे ट्रांसवर्स प्लेन भी कहते हैं, जो शरीर के ऊपर नीचे भागों में बढ़ता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि सहनशीलता को विकसित करने वाली उस विधि को क्या कहते हैं जिसमें अभ्यास को उच्च तीव्रता तथा पूर्ण क्षतिपूर्ति के अंतराल पर किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या कह रहा है कि what is the method of developing endurance in which exercise are perform at high intensity and at it intervals of components, full components, यानी पूर्ण क्षतिपूर्ति दिया जाता है। तो दोस्तों जैसा कि मैं बताई हूँ कि जो ये आपका आ जाएगा रिपीटेशन मेथड के अंतर्गत, ठीक है, रिपीटेशन मेथड के अंतर्गत बार बार रिपीट कर रहा है, इसका मतलब कि सहनशीलता के अंतर्गत आएगा। अभी मैं जस्ट बताई हूँ कि जो सहनशीलता यानी एंडोरेंस होता है उसको डेवलप करने की चार विधियाँ होती हैं, continuous method, interval method, repetition method, competition method. जिसमें से कंटिन्यूअस मेथड जो होता है लगातार कार्य होता है, जिसमें slow continuous, fast continuous, fartlek method, variable pace method आता है। और जिसमें से जो कंटिन्यूअस मेथड होता है उसमें सहनशीलता डेवलप होता है। इंटरवल मेथड में शक्ति गति सहनशीलता, और रिपीटेशन मेथड में भी गति सहनशीलता डेवलप होता है। तो रिपीटेशन मेथड में जो है पूर्ण क्षतिपूर्ति दिया जाता है, जबकि इंटरवल ट्रेनिंग मेथड में अधूरी क्षतिपूर्ति यानी इनकम्प्लीट रिकवरी दिया जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैलिस्टिक विधि का प्रयोग किसको विकसित करने के लिए किया जाता है? Ballistic method is use to develop what. जैसे कि आप जानते हैं ballistic, static, dynamic, PNF method, ये सभी फ्लेक्सिबिलिटी को डेवलप करने की विधियां हैं। तो यहाँ पे कहीं भी फ्लेक्सिबिलिटी आपको नहीं दिया हुआ है तो उपरोक्त में से कोई नहीं ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय दर मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? What is the instrument called which measure heart rate. दोस्तों हृदय दर मापने वाले को हार्ट रेट को मापने मापता है स्टेथोस्कोप। यहाँ पे डायनामोमीटर स्ट्रेंथ यानी मांसपेशी स्ट्रेंथ को मापता है, स्पायरोमीटर फेफड़ों की श्वसन क्षमता को मापता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दौड़ते या खेलते समय अचानक से पेट की निकली मांसपेशियों में तीखा दर्द उठता है, उसे हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसे हम स्टीच कहते हैं। एकाएक दौड़ते या चलते समय अचानक से पेट के निचले या डायफ्राम पेशी में दर्द होने लगता है, उसे स्टीच कहते हैं। यहाँ पे स्प्रेन जो होता है वो लिगामेंट की चोट के कारण होता है। लिगामेंट दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ता है एंड जो स्ट्रेन होता है, स्प्रेन यानी मोच, वो लिगामेंट के कारण होता है अत्यधिक खींचने से, और स्ट्रेन यानी खिंचाव जो होता है मांसपेशी और टेंडन के चोट को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूरी बट्टा समय क्या ज्ञात से क्या ज्ञात किया जाता है? दोस्तों आप जानते हैं चाल बराबर दूरी बट्टा समय, यानी चाल यानी स्पीड ज्ञात करने के लिए सूत्र होता है दूरी बट्टा समय, और दूरी ज्ञात दूरी बट्टा समय, ठीक है, और चाल बराबर चार बराबर चार बराबर दूरी बट्टा समय और दूरी बराबर चाल गुणे समय, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस बिंदु को क्या कहते हैं जिस पर किसी वस्तु का संपूर्ण भार केंद्रित होता है? What is the point called as which the entire weight of an object is concentrated? तो दोस्तों जहाँ पे संपूर्ण भार जिस बिंदु पर होता है उसे हम गुरुत्व केंद्र, सेंट्रल ग्रेविटी पॉइंट कहते हैं, याद रखिएगा। महिलाओं का गुरुत्व केंद्र जो होता है पुरुषों से नीचे होता है। गुरुत्व केंद्र जितना नीचे होगा संतुलन उतना ही अच्छा होगा, इसलिए महिलाएं संतुलन वाली क्रियाएं पुरुषों से ज़्यादा अच्छा कर लेती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस विज्ञान को क्या कहते हैं जिसमें शरीर की गति, मांसपेशीय विश्लेषण आदि के साथ भौतिक यांत्रिक विज्ञान के नियमों तथा सिद्धांतों का अध्ययन करते हैं, तो उसे हम क्या कहेंगे दोस्तों? What is the science called which studies the law and principles of physical mechanics along with body movement, muscles analysis, etc etcetera. तो दोस्तों जैसा कि यहाँ पे जब उस विज्ञान को क्या कहते हैं जिसमें शरीर की गति, केवल शरीर की गति की बात करेगा तो किनेसियोलॉजी यानी गति विज्ञान हो जाएगा, लेकिन शरीर की गति के साथ मांसपेशी विश्लेषण और भौतिक यांत्रिक नियमों का सिद्धांत जिसमें होता है उसे हम क्या कहेंगे दोस्तों? तो बायोमैकेनिक्स यानी जैव यांत्रिकी विज्ञान। यहाँ पे बायोमैकेनिक्स आपका राइट आंसर हो जाएगा, option number B. Next and last question इस सेशन का है दोस्तों, उस योग्यता को क्या कहते हैं जो संकेत मिलने के तुरंत पश्चात प्रभावी रूप से प्रतिक्रिया करती है? What is the ability called that which response effectively immediately after receiving a signal? तो सिंगल यानी कि जो तुरंत संकेत मिलने पर प्रभावी प्रतिक्रिया करती है उसे हम कहते हैं प्रतिक्रिया योग्यता, यानी कि रिएक्शन एबिलिटी। जैसे 100 मीटर दौड़ में बंदूक का आवाज़ सुनते ही तुरंत दौड़ना स्टार्ट कर देना। और यहाँ पे अनुकूलन योग्यता यानी कि एडाप्टेशन एबिलिटी का होता है कि बदलती हुई परिस्थितियों के अनुसार अपने को परिवर्तित कर लेना, उसमें सामंजस्य बैठा लेना अनुकूलन योग्यता कहलाता है। और समन्वय योग्यता क्या होता है, इसे युग्मन योग्यता भी कहते हैं, जिसमें हमारे कोई भी हम कार्य कर रहे हैं तो हमारे आंखें, हमारे अंग, शरीर के अंगों का एकरूपता प्रदान करना यानी कि सामंजस्य बैठाना समन्वय योग्यता कोऑर्डिनेशन कहलाता है। दोस्तों ये था आज के सेशन 20 MCQ क्वेश्चंस। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट होगा और कोई चीज़ थोड़ा भी गलती होगा तो ज़रूर कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।